भारतीय टीम को दो बार वर्ल्ड कप में चैंपियन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले दिग्गज बल्लेबाज युवराज सिंह की एक बार फिर क्रिकेट के मैदान पर वापसी हो गई है। दोस्तों, अगर आप भी युवराज सिंह के फैन हैं और उनकी बल्लेबाजी पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दुनिया भर के गेंदबाजों की बखिया उधेड़ने वाले युवराज सिंह अब टी टेन क्रिकेट में धूम मचा रहे हैं। हाल ही में global T twenty cricket league Canada में भी युवराज का प्रदर्शन शानदार रहा। 14 नवंबर से अबू धाबी में शुरू हो रही टी टेन लीग में भी युवराज सिंह खेलेंगे। युवराज सिंह भले ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले चुके हैं, लेकिन आज भी उनकी बल्लेबाजी में वही धार है जिसके लिए युवराज जाने जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में युवराज सिंह एकमात्र ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने एक ओवर में लगातार छह छक्के जड़े हैं। इसके अलावा मात्र 12 गेंद पर अर्धशतक बनाने का रिकॉर्ड युवराज सिंह के नाम ही दर्ज है। युवराज सिंह भारत को कई ऐसे मैचों में जीत दिला चुके हैं जिसमें एक समय भारत की हार तय लग रही थी। इनमें एक मैच है 2002 नेटवेस्ट ट्रॉफी का फाइनल मैच। 300 से ज्यादा लक्ष्य पीछा करने उतरी भारतीय टीम के मात्र 100 रन तक पाँच विकेट गिर चुके थे और इंग्लैंड की टीम जीत का जश्न मनाने की तैयारी कर रही थी। लेकिन इसके बाद बल्लेबाजी करने उतरे युवराज सिंह ने मोहम्मद कैफ के साथ एक बड़ी साझेदारी कर मैच का पासा ही पलट दिया और भारतीय टीम यह मैच जीत गई। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि ऐसे दिग्गज बल्लेबाज को फेयरवेल मैच नहीं दिया गया। टी टेन टूर्नामेंट में खेलने की तैयारियाँ करते हुए अभ्यास मैच के दौरान युवराज सिंह ने मात्र 23 गेंदों पर शतक जड़ दिया है। यूवी की बल्लेबाजी को देखकर कयास लगाया जा रहा है कि अबू धाबी में जमकर गरजेंगे युवराज।